Hello everyone and welcome to this session. और आज इस सेशन पे हम लोग एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और इजी प्रॉब्लम के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। और ये सभी जो प्रॉब्लम्स मैं आपको यहाँ से बता रहा हूँ ये इजी लेवल के हैं, मतलब ज़्यादातर अगर आप किसी प्लेसमेंट्स की तैयारी कर रहे हैं तो ये प्रॉब्लम्स हर जगह पर, मोस्ट ऑफ द कंपनीज हर जगह पर एक जनरली ये क्वेश्चंस हैं जो हर जगह पर आती हैं। तो जो सबसे पहली प्रॉब्लम है वो है ContainsDuplicates. प्रॉब्लम ईजी है, बट पहले आपको समझा देता हूँ कि ये इजी है लेकिन तरीका क्या है। मतलब बहुत सारे अलग तरीके हैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के, तो I explain all of them one by one. तो प्रॉब्लम कुछ ऐसा है कि आपके पास एक अरे गिवन है और उस अरे में आपके पास ये आइडेंटिफाई करना है कि क्या कोई एलिमेंट जो है वो यहाँ पर रिपीट हो रहा है या नहीं हो रहा। अगर कुछ एलिमेंट यहाँ पर रिपीट हो रहा है तो आपको ट्रू रिटर्न करना है, और अगर सभी एलिमेंट जो है वो यूनिक है तो वहाँ पर आपको फॉल्स रिटर्न करना है। तो सभी एग्जाम्पल्स में आप यहाँ से देख सकते हैं। By the way, by the way ये जितने भी मैंने यहाँ से स्टेटमेंट आपको दी है, आप इस वीडियो को पॉज करके भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं। तो पहले आप पॉज करो और चेक करो कि प्रॉब्लम क्या है, then I think you understand what I am trying to say. अब जैसे पहली प्रॉब्लम मैंने यहाँ से दी है, तो यहाँ पर आपके पास टोटल, अ, फोर एलिमेंट्स हैं और हमें देखना है कि क्या इसमें से कोई रिपीटिंग वैल्यूज़ है या नहीं है। तो आप क्लियरली देख सकते हो, आपके बहुत सारे तरीके हैं, बहुत सारे स्ट्रैटेजी आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो। अब जैसे अगर आप यहाँ पर देख रहे हैं वन जो है वो टू से मैच नहीं कर रहा है क्योंकि ऑब्वियसली ये रिपीटिंग वैल्यूज़ नहीं है। लेकिन यहाँ पर आपको करना ये है कि हर एक एलिमेंट को कंपेयर करना है और आपको देखना है कि क्या रिपीट करते हुए क्या आपके पास सेम वैल्यू यहाँ पर आ रही है। अगर ऐसा हो रहा है तो उसके आपको ट्रू रिटर्न करना है। अब जैसे ही एग्जाम्पल नंबर टू आप यहाँ से चेक करो, यहाँ पर जितने भी एलिमेंट है वो सभी यूनिक वैल्यूज़ हैं और बिकॉज ये सभी जो है यूनिक वैल्यूज़ है तो आपको जो आउटपुट होगा दैट शुड बी फॉल्स। और ऐसे ही आपका एग्जाम्पल नंबर थ्री है कि आपके पास ये सभी एलिमेंट्स यहाँ पर मेंशन्ड है, वो कितनी बार भी रिपीट हो सकता है। जैसे अगर आप देखोगे तो वन जो है वो तीन बार यहाँ पर आ रहा है और जो थ्री है सो वन टू थ्री, तीन बार थ्री आपके पास आ रहा है और जो फोर है वो आपके पास दो बार आ रहा है और टू जो है वो आपके पास टू टाइम्स यहाँ पर आ रहा है। तो ऑब्वियसली यहाँ पर कुछ रिपीटिंग वैल्यूज़ है और बिकॉज यहाँ पर रिपीटिंग वैल्यूज़ है इसी वजह से जो output is going to be true, वो आपके पास ट्रू रहेगा। प्रॉब्लम बहुत ईजी है, लेकिन ऑब्वियसली आपकी जो टाइम complexity है, हर एक प्रॉब्लम का तरीका जो है वो इंपॉर्टेंट है। Now let us see the first, uh, strategy. जो पहला जो स्ट्रैटेजी आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो that is by using the brute force strategy.
एज्यूम करो कि आपके पास कुछ एलिमेंट्स हैं maybe one two three four and maybe we have value as three अब वो करना ये है, एक एलिमेंट को लो और उनको सभी के साथ कंपेयर करो। वन से लेकर टू से कंपेयर किया वन से लेकर थ्री तक कंपेयर किया वन से लेकर फोर तक कंपेयर किया वन से लेकर थ्री तक कंपेयर किया तो आपने चेक किया कि कहीं पर भी रिपीटिंग वैल्यूज़ यहाँ पर नहीं हो रही। तो because यहाँ पर कोई रिपीटिंग वैल्यूज़ यहाँ पर नहीं हो रही है तो अब हमें नेक्स्ट एलिमेंट पर अब जाएँगे और सबसे कंपेयर करेंगे। टू से थ्री तक कंपेयर किया, वो मैच नहीं होगा। टू से लेकर फोर तक कंपेयर किया, वो भी मैच नहीं होगा। टू से लेकर थ्री से मैच किया, ये भी मैच नहीं हो रहा है। तो ऑब्वियसली अब तक भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट एलिमेंट को लो। सो थ्री से लेकर फोर से कंपेयर करो और थ्री से लेकर थ्री से कंपेयर करो। और आपने कंपेयर किया तो अंडरस्टैंड कि यहाँ पर आपके पास एक रिपीटिंग वैल्यूज यहाँ पर आ रही है। और because अगर आपके पास रिपीटिंग वैल्यूज आ रही है तो you can say yes true यहाँ पर रिपीटिंग वैल्यूज है। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप सिंपली दो लूप को आप यूज़ कर सकते हो। जैसे पहला फॉर लूप आप यूज़ कर सकते हो कि फर्स्ट एलिमेंट से लेकर और हमें एन एलिमेंट तक हमें यहाँ से जाना है। और जैसे ही पहला एलिमेंट आपके पास आया है, अब मुझे हर एक वैल्यूज़ को कंपेयर करना है तो उसके लिए हमें दूसरे फॉर लूप को भी आप यहाँ से ले सकते हो, ठीक है। और obviously you can see this problem right just by using four for loops दो फॉर लूप लेने से आपकी प्रॉब्लम यहाँ से सॉल्व हो जाएगी। और जो आपकी जो टाइम complexity जो इस प्रॉब्लम की रहेगी that is going to be big of n square और आपकी जो स्पेस complexity है that is going to be big of one यानी कि कांस्टेंट टाइम में इस प्रॉब्लम को आप यहाँ से सॉल्व कर सकते हो। Now the problem is कि क्या मैं इस प्रॉब्लम को, क्या इससे बेहतर, क्या इससे बेटर हम लोग यहाँ से कर सकते हैं? तो आंसर is yes इससे भी बेटर हम लोग यहाँ से कर सकते हैं। और वो स्ट्रैटेजी क्या होगी? तो जो सेकंड स्ट्रैटेजी हम बाय यूजिंग सॉर्टिंग हम यहाँ पर एलिमेंट को हम यहाँ से सॉर्टिंग कर सकते हैं। अब कोई भी सॉर्टिंग एल्गोरिथम आप यूज़ करो, चाहे आप क्विक सॉर्ट करो मर्ज सॉर्ट करो, चाहे आप, चाहे you can also use like heap sort को आप यहाँ से यूज़ कर सकते हो। क्योंकि हीप सॉर्ट की जो टाइम complexity है that is going to be that is n log n और आपकी जो स्पेस complexity होगी that is going to be big of one तो obviously by using heap sort आपकी जो टाइम complexity होगी that is n log n strategy है क्या? स्ट्रैटेजी ये है कि ये जो एलिमेंट है, मैंने इसको सॉर्टिंग करी। सॉर्टिंग करने के जो एलिमेंट्स आपके पास आ जाएगी that is one one two three अब पहले एलिमेंट को चेक करो, उसका एग्जैक्टली जो एडजेसेंट है, यानी कि जो अगली जो वैल्यूज़ है, आपको यहाँ से कंपेयर करो। और जैसे एग्जैक्ट वैल्यू जो है, अगर वो यहाँ पर सेम है तो यानी कि यस हमारे पास कुछ रिपीटिंग वैल्यूज़ है। एंड that's it right तो हीप सॉर्ट बनाने के लिए, हीप सॉर्ट करने के लिए एन लॉग एन टाइम आपको लगेगा और यहाँ पर एंडिफाई करने के लिए आपको बिग ऑफ एन टाइम यहाँ से लगेगा। तो ओवरऑल जो आपकी जो टाइम complexity होगी that is n log n और जो स्पेस complexity होगी that is going to be big of one, ठीक है। तो यानी कि ऑब्वियसली पहले ब्रूट फोर्स एल्गोरिथम से ये जो स्ट्रैटेजी है वो पहले से बहुत बेटर है, that is much better. But next problem is, क्या इससे भी बेटर कर सकते हैं? द आंसर इज येस, इससे भी बेटर कर सकते हैं। दो प्रॉब्लम्स मैं आपको बता दी है। पहली स्ट्रैटेजी आपको बताई थी by using the brute force, ठीक है। तो उस केस में आपको बताया था कि जो टाइम complexity थी that is going to be n square और आपकी जो स्पेस complexity थी that is going to be big of one. जो सेकंड स्ट्रैटेजी आपको बताया था बाय यूजिंग सॉर्टिंग, तो अगर आप यहाँ पर सॉर्टिंग कर रहा हूँ तो आपकी जो time complexity is going to be n log n और आपकी जो स्पेस complexity होगी that is going to be big of one. And जो थर्ड स्ट्रैटेजी जो हम लोग यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं that is using hashing. तो आप हैशिंग यूज़ करें, अगर Java है या फिर अगर आपके पास पाइथन है तो आपको वहाँ से हैश सेट्स को भी आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। तो एज ऑफ नाउ इस प्रोग्राम को मैं यहाँ से Java में बना रहा हूँ। तो सेम प्रॉब्लम को I can repeating the same values, मैं आपको पाइथन में भी सेम प्रॉब्लम दे सकता हूँ और आप चाहें मैं इसको सी प्रोग्रामिंग में भी या फिर सी प्लस प्लस में भी सेम प्रॉब्लम को रिपीट कर सकते हैं। अगर मैं सी लैंग्वेज को यूज़ करूँगा तो सब जो हैशिंग टेबल है वो आपको यहाँ से बनाना पड़ेगा और तब आप प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। Obviously that will take more time. लेकिन अगर आपके पास सी प्लस प्लस है या फिर Java है या फिर पाइथन है तो हैश सेट जो है वो पहले से ही अवेलेबल है, आपका जो टाइम जो है वो काफ़ी ज़्यादा बचेगा। But anyways let us assume कि मैं यहाँ से हैश टेबल से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा हूँ। तो हैश टेबल्स में क्रिएट करने के लिए आपकी जो टाइम complexity होगी that is big of n और जो स्पेस complexity होगी that is also be big of n. तो बेसिकली करना ये है कि जो भी एलिमेंट्स आपके पास है, जैसे एलिमेंट्स है आपके पास one two three as well as one, और लेट सपोज ये जो आपको रिप्रेजेंट कर रहा है दैट इज हैश टेबल। तो इस हैश टेबल में जो फर्स्ट एलिमेंट हमारे पास है दैट इज़ वन, तो मैंने वन को इस एलिमेंट से मैंने इसको डाला। फिर नेक्स्ट एलिमेंट आपके पास आ रहा है टू, तो टू को भी मैंने इस हैश टेबल मैंने क्रिएट किया है। फिर आपका जो थर्ड एलिमेंट है वो आपके पास थ्री है, वो भी हमने हैश टेबल पे हमने यहाँ से डाल दिया है। और जैसे ही नेक्स्ट एलिमेंट आपके पास आएगा और हैश टेबल में अगर सेम एलिमेंट हैश टेबल में पहले से ही अगर आपके पास अवेलेबल है तो you can identify कि यस, This problem is done, right. मतलब बहुत ईजीली आप इस सेम प्रॉब्लम को आप यहाँ से सॉल्व कर सकते हैं, राइट, बिकॉज आपकी जो स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी होगी that is big of N और time complexity is going to be big of N. और हैश टेबल में और आइडेंटिफाई करना ईजी था, राइट, इट्स मच ईजी। तो सबसे पहले this is a problem, as you can see problem आपके पास क्या है, और साथ साथ मैं इस कोड को यहाँ से यूज़ कर रहा हूँ। तो हमें एक कंटेन ड्यूप्लिकेट्स एक फंक्शंस को यानी कि मेथड जो है वो हमने यहाँ से क्रिएट किया है। अब क्रिएट करने के लिए क्या क्या चीज़ें हम लोग करने वाले हैं। सबसे पहले हम यहाँ से कुछ हैश सेट को हमने यहाँ से क्रिएट करना पड़ेगा। तो I can use a sets और it is of integer type and then you can also create some नाम यहाँ से दे देते हैं इसके अंदर। Can give any name, let us suppose I can say as a seen numbers, कि कोई नंबर को हमने पहले देख लिया है या नहीं लिया, तो उसके समहाउ मैंने कुछ नाम यहाँ से यूज़ कर दिया है। और उसके साथ साथ मैंने न्यू हैश सेट को मैंने क्रिएट कर दिया है, हैश सेट। और क्रिएट करने के बाद अब मैं यहाँ से एक फॉर लूप को यूज़ क्रिएट करेंगे और इस फॉर लूप से आपकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी that is going to be big of N only. तो यहाँ से एक और फॉर लूप को हमने यहाँ से क्रिएट किया, for integer number as numbers, और हर एक केस में अगर हमने किसी वैल्यू को हमने चेक किया क्या वो वैल्यू जो है वो पहले से ही अवेलेबल है, यानी कि वो डुप्लीकेट वैल्यूज अगर आपके पास पहले से ही है तो स्टेटमेंट को हमने यहाँ से क्रिएट कर दिया, यानी कि for seen numbers dot contains, क्या वो नंबर पहले से ही अवेलेबल है, तो उस केस में इस नंबर को यहाँ पर चेक किया और चेक करने के बाद यू कैन सी कि जस्ट रिटर्न ट्रू, तो हमने इसको एज ए ट्रू रिटर्न कर दिया। तो कहने का मतलब है it's just, just to create कि जो वैल्यूज़ है डुप्लीकेट वैल्यूज़ है और आपको मिल गई है, राइट। तो just I can say as a duplicate मिल गया, राइट। <laughs> तो somehow I can make a funny program like this. और उसके अलावा just say seen numbers dot add, अगर नंबर ऐसा नहीं है तो आप इस नंबर को आप यहाँ से ऐड करोगे, सो एज नंबर।
तो यानी कि जो भी न्यू एलिमेंट्स आप उसको क्रिएट कर दो, यानी कि यानी कि add you can say add this new number ठीक है? और जैसे ही हम इस फ़ंक्शन से यहाँ से बाहर निकलते हैं समहाउ अगर एलिमेंट्स आपके पास मिल गया तो that means you can say true right और अगर इस फॉर लूप के बाद कहीं पर भी अगर आपके पास ट्रू एग्जीक्यूट नहीं हुआ है just return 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 as false तो आपके पास फॉल्स रिटर्न हो जाएगा कि यहाँ पर कोई भी रिपीटिंग वैल्यूज नहीं है। यानी कि all these numbers are unique all these numbers are unique and that's it बस इतना ही आपको करना था और आपका काम यहाँ से हो गया। तो प्रॉब्लम फिर से देख लेते हैं, ठीक है? Let me repeat again तो हमने ये है कि हमने पहले हैश सेट्स को हमने यहाँ से क्रिएट किया, ठीक है? क्रिएट करने के बाद फिर हमने एक फॉर लूप का यूज़ किया है कि जो भी नंबर्स अगर आपके पास अवेलेबल है, अगर उस नंबर को हमने पहले से ही इस हैश हैश टेबल में अगर वो पहले से ही अगर वो अवेलेबल है तो आप रिटर्न कर दो और यहाँ से रिटर्न कर दो मतलब वापस आ जाओ। और अगर उस वैल्यू जो है वो अगर हैश सेट में पहले नहीं है तो आप इसको ऐड कर दो। और इस फॉर लूप के बाद कहीं पर भी अगर आपको ऐसा लगता है कि मेरे पास कोई भी रिपीटिंग वैल्यूज़ नहीं है तो जस्ट रिटर्न फॉल्स और आपका काम यहाँ से हो जाएगा। I can just try and run the problem मैं यहाँ से रिटर्न करेंगे। I think some error is there एक मी सी कि क्या प्रॉब्लम्स मैं यहाँ से करी है। सो this line number three में मैंने कुछ प्रॉब्लम यहाँ से करी है। तो I can create a sets we have integer की स्पेलिंग थोड़ा सा I think this a problem तो let me run it और I guess yes तो हमारी जो प्रॉब्लम्स है वो यहाँ से एक्सेप्ट हो गई है। तो let me सी तो पहला accept case number one is tested और केस नंबर टू भी यहाँ पर ट्रू है थ्री भी आपके पास सही है और डन है। तो सिंपली जस्ट सबमिट इट और आपका काम यहाँ से हो गया। That's it so this is so easy right बहुत ईजी प्रॉब्लम है। Now let us solve the next problem तो अब नेक्स्ट प्रॉब्लम को हम लोग यहाँ से सॉल्व करते हैं, ठीक है? और बाय द वे अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो you can just subscribe to the channel okay bye bye.